Hello friend, kaise ho? Technical help point में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड, जैसे MIUI 12 का अपडेट जिन डिवाइसों को रिलीज हुआ है, जैसे ही कि Redmi Note 8, Redmi Note 8 Pro को जो MIUI 12 का अपडेट मिला है, अपडेट मिलने के बाद आप लोगों के इतने कमेंट आ रहे हैं कि भाई Redmi Note 8 की तो हालत ही एकदम बुरी हो चुकी है। डिवाइस के अंदर गेमिंग का जो एक्सपीरियंस है वो बिल्कुल ही लॉस्ट हो चुका है। मतलब गेम आपका High Ping रहते हैं, गेम आप अच्छे से नहीं खेल, खेल पा रहे हो, ऐसे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट सोल्यूशन दूंगा। आपके पास कोई भी डिवाइस हो और उसको MIUI 12 का अपडेट मिलने के बाद आपकी यदि गेमिंग की परफॉर्मेंस बहुत कम हो गई तो इस वीडियो को देखने के बाद आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको परफेक्ट सोल्यूशन मिलेगा। फालतू की बातों में नहीं उलझाऊंगा और आपका डिवाइस जैसे पहले वर्क करता था उसी तरीके से फिर से वर्क करने लग जाएगा। काफ़ी लोगों की ये रिक्वायरमेंट है कि पहले जब इसके अंदर MIUI 11 था तो इसमें कोई शिकायत नहीं थी, गेमिंग का एक्सपीरियंस बहुत ही स्मूथ था। लेकिन जैसे MIUI 12 का अपडेट मिले, मिलने के बाद गेमिंग एक्सपीरियंस बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है, पिंग बहुत हैवी रहते हैं और ऐसे बहुत कमेंट आ रहे हैं कि ये अपडेट मिलने के बाद इस डिवाइस की जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर दी गई है। यहाँ पर फ्रेंड इसके बारे में, अपडेट के बारे में थोड़ी सी मैं बात कर लेता हूँ आप लोगों से, उसके बाद कुछ टिप्स बताऊँगा और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक बताऊँगा जिनका यूज़ करके आप अपनी परफॉर्मेंस को जैसा पहले डिवाइस था वैसा ही कर पाओगे। यहाँ पर फ्रेंड जब भी आपका डिवाइस आता है, जब आपका डिवाइस 5 से 6 महीने पुराना नहीं होता तब तक ये लोग क्या करते हैं, कोई अपडेट पुश नहीं करते, या अपडेट जो पुश करते हैं उसके अंदर ये क्या करते हैं, जितने भी बग्स आते हैं उनके बारे में ध्यान देते हैं। लेकिन फ्रेंड धीरे धीरे बाद में 5-6 महीने के बाद में जब आपको कोई अपडेट पुश किया जाता है उसके बाद ये क्या करते हैं, उस चीज़ पर ध्यान देते हैं कि इसको कैसा अपडेट रिलीज़ किया जाए ताकि इसकी क्वालिटी एकदम ख़राब हो जाए। ये ऐसा करते हैं फ्रेंड, रियल में ऐसा करते हैं। और इस चीज़ को लेकर अपडेट से फ़ोन की क्वालिटी ख़राब करने को लेकर सैमसंग प्लस आईफोन पे फ़ाइन भी लगा था कि ये जो अपडेट दे करके अपने डिवाइसों की क्वालिटी ख़राब कर रहे हैं और यूज़र का एक्सपीरियंस है जो बहुत ख़राब कर रहे हैं। ऐसा सैमसंग आईफोन पे फ़ाइन भी लगा था। और ऐसा ही यहाँ पर एम आई कर रही है, जैसे ही अपडेट पुश करते हैं, करने के बाद एक बग को फिक्स करते हैं, दूसरा बग नहीं उससे ज़्यादा बग आपके डिवाइस के अंदर डाल दिए जाते हैं, जिससे कि आप 12 या 6 महीने डिवाइस को यूज़ करने के बाद मिड रेंज स्मार्टफोन को आप एक नया डिवाइस लेने की सोच लेते हो, क्योंकि इनको भी अपना बिजनेस करना है भाई। यदि आप एक ही डिवाइस को पाँच तीन से चार साल यूज़ करोगे तो इनका बिजनेस किस तरीके से चलेगा। तो ये क्या करते हैं, अपडेट देकर फ़ोन में प्रॉब्लम डालकर क्या करते हैं, वो डिवाइस आपके लिए ख़राब हो जाता है, आप देखते हो पुराना हो चुका है, फिर आपको एक नया डिवाइस लेना पड़ता है। तो ये इस तरीके से इनकी टेक्नोलॉजी काम करती है, क्योंकि बिजनेस के ज़रिए से ये करते हैं। लेकिन फ्रेंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको परफेक्ट सोल्यूशन दूंगा। तो चलिए फ्रेंड आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं एंड आपको बताता हूं कि किस तरीके से आप कर सकते हो। एक नंबर ट्रिक फ्रेंड ये है कि आप अपने डिवाइस को डाउनग्रेड कर सकते हैं MIUI 11 पे। यदि आप MIUI 11 पर डाउनग्रेड करना चाहते हो तो उसके लिए आपको अपने डिवाइस का बूटलोडर अनलॉक करने की ज़रूरत पड़ेगी, प्लस आपके पास एक लैपटॉप की ज़रूरत होनी चाहिए। और डाउनग्रेड करने का जो सारा प्रोसेस है उस पर मैंने अलग से वीडियो डाल रखा है, दो, दो या तीन तीन मिनट के वीडियोज़ हैं, उनको देखने के बाद, बहुत ही छोटे वीडियो देखने के बाद आप इजीली तरीके से डाउनग्रेड कर पाओगे। अभी जो मेन प्रोसेस है उसके लिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो फ्रेंड बढ़ते हैं हमारी एक नंबर टिप्स के ऊपर। जितनी भी आप टिप्स देखो सारी यूज़फुल टिप्स है। इनका यूज करने के बाद आप अपने डिवाइस का एक्सपीरियंस मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलना। सबसे पहले आपको क्या कर देना है, अपने मोबाइल की सिक्योरिटी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है जब भी आप गेम खेलने जाए उससे पहले। एंड यहाँ पर आपको फ्रेंड एक ऑप्शन मिलता है डाटा यूजेज का, इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या कर देना है, यहाँ पर इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जितने भी आपके डाटा यूजेज है इस पर रेस्ट्रिक्ट डाटा यूजेज पे क्लिक कीजिए और सभी एप्लीकेशन के डाटा को आप पहले कर दीजिए ऑफ है। और ऑफ करने के बाद यहाँ से आप PUBG को फाइंड कर लेना। देन PUBG को फाइंड करने के बाद आपको PUBG के डाटा की परमिशन यहाँ पर दे देनी। जैसे मैं PUBG लिखता हूँ, चलिए आ जाएगा, फालतू टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। जैसे आपको यहाँ पर क्लिक करके इस तरीके से परमिशन दे देनी है। उसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट टिप्स आती है उसके लिए आप चलिए अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर। और सेटिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पर फ्रेंड आना है आपको ऐप्स के अंदर। ऐप्स के अंदर आने के बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स में आइए और आने के बाद सभी एप्लीकेशन के डाटा को आप एक बार क्लीन कर लीजिए, क्योंकि इनके अंदर जितने डाटा होते हैं यही आपके डिवाइस की परफॉर्मेंस को जो यहाँ पर कंज्यूम करने का काम करते हैं। तो सभी ऐप पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद clean data, clean all data कर दीजिए और आपके डाटा क्लीन हो जाएंगे। तो सभी एप्लीकेशन के डाटा को क्लिक कर लेना है। उसके बाद परमिशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आइए, फिर परमिशन पे आइए। परमिशन पे आने के बाद यहाँ पर आपको डिवाइस की परमिशन दिखा दी जाएगी। तो यहाँ पर आपको लोकेशन की परमिशन दिखाई दे रही है। इन सारी परमिशन को आपको डिनाई कर देना है, डिनाई कर देना है। किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ पर लोकेशन की परमिशन आपको नहीं देनी है, सभी के आपको डिनाई कर देना है। यहाँ से सभी परमिशन को आप डिनाई कर दीजिए। डिनाई करने के बाद फिर से आप बैक आइए और बैक आने के बाद यहाँ पर ऑटो स्टार्ट का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर ओके कीजिए। जितने भी ऐप आपके ऑटो स्टार्ट में लगे हुए हैं उन सभी एप्लीकेशन के ऑटो स्टार्ट को आपको यहाँ से जो ऑफ कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आपको क्या कर देना है, जितने भी आपके डिवाइस के अंदर पहले के डाटा है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपको अबाउट फ़ोन में आना है, मेरा डिवाइस थोड़ा लेक करे, मेरे पास MIUI 11 वाला डिवाइस है, लेकिन ये ट्रिक आपके डिवाइस में हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी। तो आपको MIUI 12 के अंदर डाटा को क्लीन कर लेना, चेसे डाटा को, तो आपको वहाँ पर चेसे डाटा का ऑप्शन नहीं मिलेगा। इसके लिए भी मैंने मेरे पास एक सोल्यूशन है जी। आप एक मेरा वीडियो है जिसका लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन छोड़ रहा हूँ, उसे देखकर आप जो इसके MIUI 12 में भी डाटा को क्लीन कर, कर सकते हो। फिर आपको MIUI वर्जन पे पाँच से सात बार टैप कर लेना है एंड डेवलपर ऑप्शन को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद आपको क्या कर देना है, यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में आने के बाद नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। डेवलपर ऑप्शन मिलने के बाद आपको स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा बैकग्राउंड प्रोसेस को, प्रोसेस का। तो आपको क्या कर देना है, बैकग्राउंड प्रोसेस को यहाँ पर जो नो कर देना है, नो बैकग्राउंड प्रोसेस या स्टैंडर्ड बैकग्राउंड प्रोसेस यहाँ पर आपको जो कर देना है। जैसे आप ये कर दोगे, ये करने के बाद आपका डिवाइस की बीच में मतलब आपके कोई भी एप्लीकेशन है वो बीच में आपके डाटा को कंज्यूम नहीं करेगी एंड आपके डिवाइस लेग फ्री यहाँ पर जो काम करना शुरू कर देगा। तो फ्रेंड जैसे मैं यहाँ पर फाइंड, फाइंड कर लेता हूँ। तो फ्रेंड फाइनली यहाँ पर ऑप्शन मिल चुका है बैकग्राउंड प्रोसेस का, इस पर क्लिक कीजिए, इसको आप नो बैकग्राउंड प्रोसेस कीजिए। उसके बाद आप अपने डिवाइस के अंदर गेम खेलिए, ठीक है फ्रेंड। और उसके बाद फ्रेंड एक टिप्स और आती है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिल जाता है जैसे कि यहाँ पर आपको एक गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगा जो कि MIUI 12 के अंदर दिया गया है, लेकिन MIUI 11 के अंदर नहीं है। गेमिंग का आपको ऑप्शन मिल जाता है, उस पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर गेमिंग परफॉर्मेंस कर दिए, जो कि आपको डेवलपर ऑप्शन में ही मिल जाएगा, लेकिन MIUI 11 में नहीं है, MIUI 12 के अंदर दिया गया है। मेरे पास तो Redmi का Redmi Note 7 Pro device है, उसके अंदर ये ऑप्शन दिया गया है, तो आपको उसको भी इनेबल कर देना है। उसके बाद फ्रेंड क्या करना है, जैसे ही आप यहाँ पर जाते हो तो आपके पिंग एकदम हेवी हो जाते है, तो आपको कनेक्शन एंड शेयरिंग में आना है। आने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिला है रीसेट मोबाइल डाटा का, यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद मैं पासवर्ड डाल देता हूँ, डिस्प्ले ब्लैक हो चुकी है। यहाँ से आपको क्या कर देना है, एक बार डाटा को रीसेट कर देना है ताकि आपकी जो कनेक्टिविटी की सर्विसेज है वो फिर से अच्छी तरीके से वर्क करने लग जाए एंड आपको पिंग की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिले। उसके बाद एक सेटिंग और है फ्रेंड लास्ट एंड फाइनल, वो भी इस वीडियो के अंदर आपको मैं बता देता हूँ। तो इसके लिए फ्रेंड आपको क्या कर देना है, फिर से अबाउट फ़ोन में आना है। अबाउट फ़ोन में आने के बाद आपको ऑल स्पेस पे आना है और ऑल स्पेस पे आने के बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इंटरनल स्टोरेज, इस पर क्लिक कीजिए, इस पर 5 से 7 बार टैप कीजिए। फ़ोन की टेस्टिंग स्टार्ट हो चुकी है, आपको एक नंबर सिम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये वाली सेटिंग आपके डिवाइस के अंदर ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना कर लेना है। यहाँ पर स्क्रॉल करने के बाद क्या कर देना है, यहाँ से फ्रेंड आपको क्या कर देना है, एल टी ओनली सेलेक्ट कर देना है यदि आपके पास जियो की सिम है, और यदि आपके डिवाइस दोनों सिम फोर जी सपोर्ट करता है तो आपको एल टी ओनली यहाँ से सेलेक्ट कर देना है। इतना करने के बाद नीचे आपको एक अपडेट एंड रिफ्रेश का ऑप्शन मिलता है, इसको अपडेट एंड रिफ्रेश कर दीजिए। जैसे इतना कर दोगे आपका डिवाइस एक अच्छे नेटवर्क से कनेक्ट हो पाएगा और आपको जो पिंग की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो आई होप फ्रेंड ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा और इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो, कोई भी आपकी प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलिए। यदि आपकी प्रॉब्लम कितना परसेंट सॉल्व हुई वो भी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिए।